खबर ब्राज़ील से, जहां एक कड़े मुकाबले के बाद लूला डि सिल्वा ब्राज़ील के अगले राष्ट्रपति चुने गए हैं। लूला भ्रष्टाचार के आरोप में 18 महीने जेल में रहे, पर बाद में ये आरोप बेबुनियाद निकले और वो रिहा हो गए। ब्राज़ील में ऐसा पहली बार हुआ है जब एक मौजूदा राष्ट्रपति राष्ट्रपति चुनाव हार गया हो। देखिए बीबीसी संवाददाता केटी वाटसन की ये रिपोर्ट।
सैन पाओलो की सड़कों पर जश्न और बहुत से लोगों के लिए राहत की खबर। ब्राज़ील का राष्ट्रपति चुनाव एक कड़ा मुकाबला था, जिसका अंत लूला की जीत से हुआ।
मैं बहुत खुश और आज़ाद महसूस कर रही हूँ। ब्राज़ील के लोगों के साथ साथ पूरी दुनिया, अमेज़न, लोकतंत्र, मानवाधिकार से जुड़े लोगों के लिए ये राहत भरी खबर है।
हालांकि ये काफ़ी बटा हुआ देश है और कई लोग तो नाखुश भी होंगे।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि जीत का अंतर काफ़ी कम था, तो हमें संयम रखना होगा और गुस्से और ईर्ष्या को पीछे छोड़कर आगे बढ़ना होगा।
लूला की सत्ता में वापसी काफ़ी कमाल है। लोगों के बीच लोकप्रिय लूला ने 12 साल पहले ब्राज़ील के राष्ट्रपति का पद छोड़ा था, पर लोगों के बीच उनकी इस छवि को भ्रष्टाचार के मामलों ने दागदार भी किया। अब एक बार फिर लूला राष्ट्रपति बन गए हैं।
Porque foi a campanha mais difícil que eu fiz na minha vida. Não foi uma campanha de um homem contra outro homem, de um partido contra outro partido. Foi a campanha de um conjunto de
जहां सड़कों पर शोर हो रहा है, वहीं बोल्सोनारो के खेमे में सन्नाटा पसरा था। माना जा रहा था कि वो सोने चले गए। वोटिंग ज्यादातर शांतिपूर्ण तरीके से खत्म हुई और रविवार को वोट डालते लोगों के बीच काफी उम्मीदें और थोड़ी घबराहट थी। इस असमान देश में विभाजन बिल्कुल साफ है, अमीर और गरीब, दक्षिणपंथी और वामपंथी। लोगों को काफी कड़ा चयन करना पड़ा।
मैंने बोल्सोनारो को वोट दिया।
बोल्सोनारो की सबसे अच्छी बात क्या है?
मैं उनसे सौ प्रतिशत तो सहमत नहीं हूं और उनमें कई खामियां भी हैं, पर वो ऊपर वाले के चुने हुए शख्स हैं। उनके सिद्धांत सही हैं और वो इतने भी कठोर और सख्त नहीं हैं।
Very sad, in my opinion.
मेरे मुताबिक यह काफ़ी दुखद है कि हमें ऐसे दो लोगों में से एक को चुनना पड़ रहा है जो ब्राज़ील का ध्रुवीकरण करते हैं, हिंसा भड़काते हैं और मुझे निजी तौर पर यह लगता है कि वो ना तो ब्राज़ील की युवा पीढ़ी और ना ही विकास के प्रतिनिधि हैं। ये काफ़ी निराशाजनक है। तो मेरा वोट विरोध का वोट है।
So my vote is a vote of protest.
इस विभाजन के बीच वो लूला हैं जिन्होंने फिनिश लाइन को पार किया। लोग यहाँ चीख रहे हैं कि लूला वापस आ गए, उन्हें पसंद कीजिए या नापसंद, ये ब्राज़ील के लिए एक ऐतिहासिक पल है। वो 20 साल पहले ब्राज़ील के राष्ट्रपति बने थे और अब वो वापस उसी पद पर आ गए हैं। पर इन लोगों के लिए लूला की जीत ब्राज़ील की जीत नहीं है। उनका काम है इन लोगों को एकजुट कर इनका भी नेता बनना। लूला को जो कुछ भी करना है उसके लिए उन्हें रूढ़िवादी सांसदों के साथ संघर्ष करना होगा। ये आसान तो नहीं होगा, लेकिन ये समर्थक इससे चिंतित नहीं हैं। वो एक बार फिर राष्ट्रपति की कुर्सी से ब्राज़ील को बदलने के लिए आ गए हैं।
ब्राज़ील में वामपंथ की वापसी हुई है। लूला एक जनवरी को राष्ट्रपति पद का कार्यभार संभालेंगे। उनके सामने सबसे बड़ी चुनौती है बढ़ती महंगाई पर लगाम लगाना। इस बारे में हमने बात की जिनेमा ब्लांको से, जो रिस्क इंटेलिजेंस कंपनी वेरिस्क मेपलक्रॉफ्ट में अमेरिका रिसर्च की प्रमुख हैं।
Well, on the economic front, Lula will not have a single day to waste because many of the uh, fiscal stimulus packages that were put in place by President Bolsonaro uh, that brought down the cost of energy and transport, which we
जहां तक आर्थिक मोर्चे की बात है, लूला के पास बर्बाद करने के लिए अब एक भी दिन नहीं है, क्योंकि राष्ट्रपति बोल्सोनारो ने एनर्जी और ट्रांसपोर्ट की कीमतों को नीचे लाने के लिए जो आर्थिक पैकेज दिए थे, वो खत्म होने ही वाले हैं।
will actually come to an end. So for President-elect Lula, who promised to uh, standard of living of the poorest in Brazil, he'll have homework to do from day one.
नए राष्ट्रपति लूला ने ब्राज़ील में सबसे गरीब लोगों के जीवन को बेहतर बनाने का वादा किया है। उन्हें अब इसके लिए पहले ही दिन से होमवर्क करना होगा।
And of course, he's promised to increase spending in social areas, but to do so, he will have to remove spending cuts that has been set in law by Congress.
उन्होंने अन्य क्षेत्रों में भी बेहतरी का वादा किया है, लेकिन इसके लिए उन्हें खर्चों में कटौती करनी होगी। लेकिन ऐसा करना उनके लिए आसान नहीं होगा। इसके लिए कांग्रेस से बात करनी होगी।
He does not have the majority of a global recession and a potential uh, reduction in commodity prices transports could turn 2023 into a much tougher year for President-elect Lula.
बाहर के हालात भी बेहतर नहीं हैं। ये सिर्फ ब्राज़ील की नहीं, पूरी दुनिया की बात है। वैश्विक मंदी का खतरा मंडरा रहा है। नए राष्ट्रपति लूला के लिए साल 2023 बहुत मुश्किल साबित हो सकता है।